आपका वोट आपकी ताकत। वोट जरूर डालें। इलेक्शन से जुड़ी हर खबर Tak ऐप पर। डाउनलोड कीजिए Tak ऐप।
नमस्कार, स्वागत है आपका mp Tak पर। मैं हूं रवीश पाल सिंह। Madhya pradesh की राजधानी भोपाल से भारतीय जनता पार्टी की सांसद Sadhvi Pragya सिंह ठाकुर को सेक्सटॉर्शन कॉल करने के मामले में पुलिस ने दो आरोपियों को राजस्थान से गिरफ्तार किया है। ये दोनों आरोपी आपस में सगे भाई हैं। बीते लंबे समय से ये इस तरीके की वारदात को अंजाम दे रहे थे, लेकिन आखिरकार भोपाल क्राइम ब्रांच ने इन्हें अपनी गिरफ्त में ले लिया है। दरअसल ये पूरा मामला क्या है ये आपको पता होगा। Sadhvi Pragya सिंह ठाकुर ने भोपाल के टीटी नगर थाने में एक शिकायत दर्ज कराई थी। उसमें उन्होंने कहा था कि देर रात उनके नंबर पे एक अनजान नंबर से व्हाट्सएप कॉल आया। ये वीडियो कॉल था। जैसे ही उन्होंने कॉल उठाया तो सामने एक लड़की थी जो कि न्यूड होने लगी और उसका स्क्रीनशॉट आ गया। स्क्रीनशॉट बाद में Sadhvi Pragya सिंह ठाकुर को के नंबर पर भेजा गया और उन्हें धमकाया गया कि इसे वायरल कर दिया जाएगा। जब उन्होंने इस नंबर को ब्लॉक किया तो दूसरे नंबर से उन्हें दोबारा धमकी दी गई, जिसके बाद पूरा मामला पुलिस थाने तक पहुंच गया। क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की सांसद है Sadhvi Pragya सिंह ठाकुर, बेहद संवेदनशील ये मामला हो गया था, इसीलिए इसकी तफ्तीश क्राइम ब्रांच को सौंप दी गई। क्राइम ब्रांच ने जब मामले की तफ्तीश शुरू की, मोबाइल नंबरों को ट्रेस करना शुरू किया, तो क्राइम ब्रांच को ये पता चला कि ये मोबाइल नंबर राजस्थान के भरतपुर जिले के हैं। भरतपुर जिले के सीकरी में रहने वाले दो भाई, जिनको बताया जा रहा है पुलिस ने ट्रेस किया था, उनका नाम वारिस खान और रवीन खान है। इन दो आरोपियों को राजस्थान पुलिस की मदद से क्राइम ब्रांच ने पकड़ा और उन्हें भोपाल लेके आई। लेकिन इसी पूछताछ के दौरान उन्होंने जो खुलासे किए वो हैरान करते हैं, वो चौंकाते हैं कि आखिरकार कैसे देश में या फिर यूं कहें Madhya pradesh में सेक्सटॉर्शन का ये काम चल रहा था। ये आरोपी लंबे समय से इसमें लगे हुए थे। इनके वारदात करने का तरीका क्या था, अब हम आपको वो बताते हैं। दरअसल पूछताछ के दौरान आरोपियों ने बताया कि वो सबसे पहले जो राज्य के वरिष्ठ अधिकारी होते थे, नेता होते थे, उनके मोबाइल नंबरों की सूची निकालते थे। ये ये नंबर जो सर्च करते थे और इसके बाद वो व्हाट्सएप के माध्यम से इन नंबरों पे मैसेज करते थे। जिसका जवाब नहीं आता था उसे इस सूची से हटा दिया जाता था, लेकिन यदि मैसेज का जवाब आ जाता था तो उनसे कोई जाना पहचाना नाम बताकर चैटिंग शुरू कर दी जाती थी। इसके बाद सीधा वीडियो कॉल किया जाता था और दूसरे मोबाइल पर फोन वीडियो चलाकर वीडियो कॉल उठाने वाले का स्क्रीन रिकॉर्ड कर लिया जाता था। इसके बाद स्क्रीन रिकॉर्डिंग का वीडियो बनाने के बाद उसी रिकॉर्डेड वीडियो को अपने शिकार के जो परिचित हैं या फिर जो पीड़ित होते थे उन्हें भेजा जाता था, या फिर फेसबुक मैसेंजर पर भेजकर उसका स्क्रीनशॉट ले लिया जाता था। इसी स्क्रीनशॉट को लेकर अपने शिकार को ब्लैकमेल करने का खेल शुरू होता था। उसके बाद फिर पैसों की डिमांड की जाती थी। ब्लैकमेल से जो पैसे मिलते थे उसे ये अलग अलग फर्जी बैंक खातों में मंगाते थे और फिर इसे आपस में बराबर बराबर बांट लेते थे। फिलहाल रवीन खान और वारिस खान से पूछताछ में इतनी बात साफ हो चुकी है कि कैसे वो इस वारदात को अंजाम देते थे।
उन्होंने ये भी माना है कि बीते लंबे समय से वो इस गोरख धंधे में शामिल थे। हालांकि अब क्राइम ब्रांच उन्हें भोपाल लेकर आ गई है। भोपाल में उनसे पूछताछ चल रही है और ये पता लगाने की कोशिश हो रही है कि भोपाल की सांसद प्रज्ञा सिंह ठाकुर से पहले उन्होंने और कितने लोगों को इस तरह से अपना शिकार बनाया है और क्या इनमें कोई बड़ा नाम भी शामिल है।